हेलो मैं फ्रेंड श्वाइट है आपका रेंट सिमिलेटर की एक और नियो गेम प्ले वीडियो में लास्ट गेम प्ले वीडियो में हम अपने फारेंपे न ये वाली दो बक्रियां लेके आये थे इन्हों ने याँ पर दो मस्त चोटे चोटे और प्यारे प्यारे से बच्चे भी दे दिये हैं अभी थोड़े दिन में अपने बच्चे भी बड़े होके कुछ बच्चे दे दे देंगे ओके इसके बाद मैं जंगल में गया था और जंगल से भी भाई मैं कुछ मदू मकी आयना पकड़ के लिया था तो इन्होंने भी याँ पे मुस्त सैथ बना के त्यार कर दिया है आज की गेमपले वीडियो में हम अपना सैथ भी निकार लेंगे और सैथ निकारने के बाद जो अपनी बकरी है ना भाई ये भी दूद देती है तो इनका भी दूद आज मैं निकारने वाड़ा हूँ वैसे मुझे इन बच्चों पे दया आ रही है कि भाई ये बच्चे अगर मैं दूद निकार लूँगा तो ये क्या पिएंगे पर यार बिजनेस है तो बिजनेस तो करना पड़ेगा इनके लिए मैं थोड़ा बहुत दूद छोड़ दूँआ ठीक है इसके बाद मैंने अपने फारम पे विंड मिल लगाई थी जिसके कारण मैंने यहां पे एक पोदा उगा दिया था और पोदे का नाम था भाई वाटरमेलन जो कि मैंने यहां पे आरवेश्ट करके यहां पे रख लिया है हम एक बार अगर कोई बीज उगा देते हैं तो उस बीज से हम पांच बार आरवेश्ट कर सकते हैं तो यहांसे मैंने पंक तर्बूज निकार लिये हैं, मैंने अब एक बार में ऐना यहां पे वीज उगा देता हूं, मैं की आपनें को और तर्बूज मिज़ सकें, तो इसनी शुआँ वहाँ ऑच होगों. जो अपनी बक्रियां और जो मुर्गियां बीट करती है ना तो उसी से मैंने फर्टिलाइज बना के अपने पोदे में डाल दिया है ठीक है तो ये सब तो हो गया पिछले पार्ट के बारे में मैंने या पे कुछ ओफ कैमरा भी वरक कर रख का है तो वह भी मैं आपको पहले दिखा देता हूँ ओफ कैमरा मैंने या पे यह वाड़ी लाइटे लगाई हैं इसको हम इसे ओन कर सकते हैं उसके बाद मैंने ओफ कैमरा यहाँ पे पक्रियों के लिए भी एक बाड़ा बना दिया है जिसके लिए मैंने यहाँ पे काफी सारे पेड़ काट दिया भाई जहां तक आप देखोगे ना तो वहाँ तक आपको पेड़ी पेड़ों की कटाई नजर आएगी यह देखो भाई वहाँ तक मैंने इतनी जगह में पेड़ थे सारे के सारे काट दिये और पेड़ काटके मैंने यहाँ पी यह वाड़ी लकड़ियां भी बढ़ा ली है जो की अपनी मुसीबत में काम आ सकती है ठीक है तो हम फटा फट एक बार है ना अपने जो एनिमल एनन की भाई हैल्थ वगेरा चेक कर लेते हैं सबसे पहले हम मुर्गियों की चेक करेंगे तो भाई मुर्गियों की हैल्थ बहुत ही अच्छी है और इन्होंने काफी सारे अंडे दे रखे हैं कि अबहुंगे तोकरी के अंदर नज में साथ अंडे है पिंगे सारे के अंडे । इसको यहां मैं मिंठ रक्ति इसको बार रखना पड़ेगा क्योंकि यहAL ढइसका मुठी में को यहां पर पठकना पड़ेगा और अंडा एक नहीं है और दो है मेरे को दो दीख चुकी है तो इसको है ना मैं इसके अंदर रख देता हूँ अभी एक अंडा और बचा है तो पांच मुर्गियों ने भाई छे अंडे दे दी है इसका मतलब जो अपनी एक मुर्गी ना वो होती है वाई क्योंकि वो उसने ना दो अंडे दी है ओके अंडे अपने कलेक्ट हो चुके हैं और अपनी टोकरी के अंदर पूरे तेरा अंडे हो चुके हैं तो अभी हम एक काम करते हैं जो अपनी मदो मक्यों ने सैद बना रखा है ना ये भाई कलेक्ट कर लेते हैं और सै आने के लिए 20 कॉंक्रीट लगेंगे और 20 मेटल लगेंगे तो यह वाली चीजे भी अपने को मर्केट से लेके आनी पड़ेंगी तो अन्य एक्स्ट्रेक्टर को है ना मैं इसी के पास बना देता हूं ताकि अपने को यह वाली जाड़िया निकाल के दूर ना जाना पड़ें तो इसमें लगेंगे 20 कॉंक्रीट और एक मिन्ट यार सची अपने पास कॉंक्रीट और मैटल तो पड़ा है भाई एक मिन्ट क्योंकि मैंने यह वाला मकान बनाए ना तो उस टाइम में लेके आया था और अपना कुछ आइटम बच गया था जो कि मैंने सायद यहां पे हां रख रखा है भाई ओके तो अभी एना मैं जल्दी से हनी एक्स्ट्रेक्टर बना लेता हूं चलो यार यह भी अच्छी बात हुई हमें मार्केट में नहीं जाना पड़ा तो मैं कॉंक्रीट उठा लाया हूं और जल्दी से कॉंक्रीट को इसके अंदर फील कर देते हैं चल जल्दी से भाई सैद बनाने की हम पर क्रिया स्टार्ट कर देती हैं तो पहले हाँ भाई मेरे को याद आ गया मदू मक्यों को आत लगाने से पहले हमें यह वाड़ा फुस फुस जिसको हम 20 मोकर बोलते हैं यह वाड़ा हमको इसके उपर चलाना पड़ेगा तो इसको एक ब गूम गूम के इसके अंदर जितना भी सैद इकठा हो रखा है ना वो सारा का सारा निकल सके ओके इसको भी मैं यहां पर लगा देता हूं और वैसे मेरा प्लान है कि आज मैं और भी मदू मक्या पकड़ के लाऊं और साथ ही मैं आज की गेम प्ले वीडियो में कुछ खेती बगेरा भी करने वाड़ा हूं यहां पर ठीक है तो जल्दी से इसको स्टार्ट करते हैं इसे ओन हो गई है मसीन हमारी चलनी शुरू हो चुकी है साइद इसके निचे हमें कोई बैरल वगेरा लगाना पड़ेगा तब हम इसके अंदर से सैद को कलेक्ट कर पाएंगे तो ए एक अपने को जो अपनी बग्रिया हैना इनके लिए भी कोई बगेरा लेकर आनी पड़ेगी ताकि मैं दू दिन का निकालज़कूँ ओके तो मैं एक बार नोट कर लेता हूं कि क्या क्या चीज़े अपने को मार्केट से लेकर आनी है तो सबसे पहले तो हमें एक बैरल लेक मेरे najप đến तो मेरे को गास वगेरा काटना पड़ेगा तो यह रोरी सारी की सारी जीज jong-विड की सारी है आपने को मार्केट से लेकर आनी है तो एक बार तो मैं यह वारा जू आइटम है वैं इसको अपनी गाड़ी ताकि अपने को रास्ते में कोई छत्ता दिखे वैसे मैंने एना छत्ता एक देख रखा है उस छत्ते से मैं मदू मक्या लेके आऊँगा तो मैं यहांसे एना दो बी हाई उठा लेता हूँ क्या पता हमें दो छत्ते मिल जाएं यहांसे मैंने भी हाई वाड़े च्छते उठा लिए और एक बी स्मोकर उठा लिया है तो एक बार इसको है न हम बंद कर देती हैं भाई अपनी मद्व मक्यों को मैंने इसी के अंदर छोड़ दिया बस मर्द ना जाए मैं आऊं जब तक एक बार मैं इनका भी खाना वाणा च कि एक बेच याँगा था उड़स अपने साथ यह अपने काफी बड़ेए बड़े sorboot में फिटन होंगे और सब्सक्रों और इसको एक के ऋपर एक लगा भिए उख सकता हूं जल्दी से 25 के पंचोंत तर बूज मैंड़ी में अपनोनोने पै receptor at my व-star गे 5 ए-5 मैं पांठी लोड़ कर लेता हूँ और देखो मैं यहां पे आगया ना तो मेरे को एक और काम याद आ गया कि मेरे को अपने फारंज पर ये वाड़ा तेल भी लेकर आना पड़ेगा क्योंकि अपनी है ना गाड़ी में कभी भी तेल खतम हो सकता है और मुसिबत में भाई फिर मेरे को और फटाफट भाई बेच के आते हैं तो मैं सीधा एक बार हाडवेर स्टोर पे चलता हूं तो चलो भाई आडवेर स्टोर पे चलते हैं सबसे पहले तो कि आडवेर स्टोर पे हम पहुंचने ही वाले हैं और रास्ते में ना मेरे को एक इरंड दिख चुकी है तो जल्दी से मैं इसका शिकार करने वाड़ा हूं एक मिंट भाई एक मिंट एक मिंट सायद मनस्दीक से भाई गोडी नी चल रही सायद लोड करनी पड़ेगी ओके लो सब्सक्राइब जानवरों को मारना अच्छी बात नहीं होती तो साइद अपने को मिट बेचने के लिए ना पहले यांपर गाड़ी लेकि आनी पड़ेगी और गाड़ी के अंदर सारा का सारा मिट लोड करना पड़ेगा तो मजल्दी से ना गाड़ी को लेके आता हूं और ट्रक वारा बंदा भाई काफी ज़्यादा गुस्से में आ गया क्योंकि मैंने आपे थोड़ा सा जाम लगा दिया है तो फटा-फट गाड़ी में बैठके अपने इरन वारे मीट को उठा के वह भी बेच थेंगे भाई अपने फरी के ही पैसे हैं क्या लगा अपनी तो ही लगी है वैसे मैं एक बार ना गोड़ियों का भाव भी चेक करूँगा क्या पता अपने को मीट का इतना भाव ही ना मिले और हमने गोड़ इतने पैसे की चला दियो तो फिर गल्त बात हो जाएगी ना तो यहां से मैंने मीट क्लेक्ट किया था इसको कहां पर रखूं लेकिन मेरे को लग रहा कि शारा समान गिर जाएगा क्योंकि यह ना मैने देखो भाई बाकी अपना जो मीट भाई ना वह नहीं गिरा तो मैं तीरे-दीरे गाड़ी चला लेता हूं अभी थोड़ी अराम से भाई अराम से अराम से भाई एक काम करते हैं जो आपना best burger है ना यहां पर भी तो साइध हम चीजे बेच सकते हैं तो एक बार मैंना देख लेता हूं अपने को गाड़ी कहां पर खड़ी करनी है साइध यहां पर अपने को गाड़ी लेके आनी है और फिर साइध हम कुछ समान बेच पाएं तो एक बार मैं गाड़ी को यहां पर लेके आता उके जल्दी से start करके वहाँ पर गाड़ी को लगाते हैं अराम से भाई अराम से ठीक है यहाँ पर गाड़ी खड़ी यहाँ पर गाड़ी खड़ी करके बेच के देखते हैं साइद अपना यहाँ पर कुछ material भिख सकता है इसके कोई manager वगेर है न उससे बात कर लेते हैं तो यहां से अपने को अंदर जाना है और साइद मैं यहां पर कुछ चीजे बेच पाऊं तो कहां से इससे बात करनी पर नहीं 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 यहां पर अपने को बेच देना है तो यहां से यह देखो भाई यह अपने को पढ़ रहा है एक मीट 15 डोलर में अपन दिक्कत नहीं है अब माराम से गाड़ी को बखा सकता हूं जल्दी से अब हम आडवे स्टोर पे और चल लेते हैं और वासे एक ग्रास रिमूवर यानि की कोई यार गास काटने वाड़ा ट्रेक्टर लेके आना है रास्ते याद होने के बाद ज्यादा दिक्कत नहीं होती या सायद पैसे चेक यह वाड़ी मशीन में भी हो जाते हैं तो अभी अपने पास 2484 डोलर हैं ओके और ग्रास काटने वाड़ा अपने को मिल रहा है पूरा 1000 डोलर में ओके इसको यहां पर यह ना बाय कर देती हैं और बाय करने से पहले यह ना अपने को मिल्क कैन चाहिए जिस के अंदर मैं हनी को इकठा कर सकूँ यानि की सैद को और बैरल मेरे को यहां पर नहीं मिलेगा क्योंकि बैरल है ना सायद जनरल स्टोर पे मिलेगा मेरे को तो बैरल यहां पर कहीं पर भी नहीं दिख रहा है एक बार मैं अच्छे से ना नजर मार लेता हूं नहीं यार मैंन इसको देखलेते हैं और इसको जल्दी से एना मैं खेत में पहुंचाके वारे पे सारा का-सारा गास काट लेता हूं पहले और फिर हम सीट वगेरा लेके आएंगे और ये वारे गाड़ी है न ये साइद मेरे को बाद में ही लेके जानी पड़ेगी क्योंकि इसको मैं एक मिट देख लेता हूं क्या पता मैं इसको इसके अंदर लोड कर पाऊं लेकिन भाई ये इसके अंदर लोड नहीं होगा ये मेरे को चला के ही लेके जाना पड़ेगा तो इसको जल्दी से एनमा खेत में पहुंचा देता हूं और इसके अंदर तेल तो फुल है तेल की कोई दिक्कत नहीं है उब भाई एक और हिरन आ गई भाई देखना का पर आगई एक में टूचा तेरी ऐसी कि तैसी ओके ये वाली भी इरन मैंने मार दी है आज तो अपना दिन काफी अच्छा चल रहा है भाई वैसे तो इसका भी मैं ना चिक्कन बना लेता हूं और जब मैं गाड़ी लेने आँगा ना तो चिक्कन को बेस दूँआ यहां से कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भाई पैसे अ क्या क्याम है और जैसे छोटा बच्चय वाला टेक्टर कि बाई देखना कितना टाइम लगए कि दृक 참ण कि हैं क्या क्या टेक्टर है वाई इस चोधी है डी क्या कम बात ने यहां और ले कर लेकर पड़ेगा क्या देखते हैं भाई बालू जी हेलो बालू ओ तेरी ओ तेरी ऐसी कित तैसी ओ भाई पिछे पड़ लिया एक मिट शाड़े तैसी ओ भाई गोली नहीं चल रहे यार मेरे से लोड करनी पड़ेगी पहले भाई बेफाल तुम्हें गर पे जा रहा था यार क्या बला शेड ली मैंन एक मिट साड़े आप आजा आप आजा तेरी ऐसी कित तैसी तेरी ऐसी कित तैसी ओके और बालू का सिकार भी कर दिया भाई यार तो मेरे को पता नहीं क्या हो रखा है अपने गेम को यो रखा है मेरे को तो क्या हो रखा है अपने गेम के अंदर मैंने दो हीरन और एक इसको भी मैं यहीं पर छोड़ देता हूं और अपने ट्रेक्टर के अंदर बैठके भाई दुबारा से खेत में चलती हैं अभी मेरे को बहुत जादा टाइम हो गया और अब भी तक मैंने आदा रस्ता भी नहीं आपा है तो जल्दी से चलते हैं भाई पहुती बुरी तरह भाई ठक भी चुकाया क्योंकि यार पहुती लंबा सफर सफर तो चोटा थैयार इस ट्रैक्टर नहीं जादा देर लगा दी तो मैं ना खेती इस वाले एरिये में करने वाड़ा हूं एक बार जो अपनी विंड में लेना इससे मैं एक बार लान फार तो क्यों किसी जानवर की अत्या कर निया, तो हम जो इससे के उंदर में कर सकता हूं कहांती में कर्ले लेते आहं, वैसे कोई दिक्कत नहीं देता हूं ताकि अपनी खेती करने में कोई दिक्कत ना हाई ओके यहांसी यह वाड़ी जो च्रोण फर्टी है ना यह भी अटा देता हूं मैं ठीक है इसको उठा लेते हैं इसको उठा लेते हैं और इसको एक बार यहां पर रखे देते हैं जल्दी से भाई यापी है ना मैं खेती वाड़े बैड़े से बना देता हूं पिछली बार जहां से मैंने तरबूज वगेरा अर्वेस्ट की है ना वह समाल क्रोप प्लोट था और अब की बार मैं लार्ज क्रोप प्लोट बनाने वाड़ा हूं जिसके अंदर हम दो सीड लग करता है यहाँ पर जो भी गास पूस है ना वह सारा सारा काट देता हूं एक बार ऑके टेक्टर कोन कर दिया है और देखते हैं भाई किस तरह सब्सक्राइब आपayedंसे न में एक बार इस वारे एरिये की गरास करलेता हूं चलू हमने यहां से कुछ एरिये कीod कर दिए और अब Heath emitन नहीं बिल्कोल साफ हो चुका है तो अभी 8 ना मैं यह वाड़े large crop plot यहां पर लगा देता हूं कुछ तक यहां पर मस्त मस्त seed उगास के एक यहां पर लगा दिया है और एक इसी के साथ मैं यहां पर लगा देता हूं बिल्कुल सीड में ओखे और एक यहां पर लगा तेतने हैं तीन और एक यहां पर च्यार ठीक है अभी इसी के साथ मैं च्यार यहां पर लगाता हूं एक दो भाइ टेटे लगा दिये थोड़े से चलो कोई बात नहीं च्यार और च्यार मैं यहां पर लगा देता हूँ अभी के लिए आए मैं थोड़ी बहुत ही खित्ती करने वाडा हूँ क्योंकि अभी यार अपने पास पैसे नहीं है क्योंकि अभी इनके अंदर ना काफी सारे स्प्रिंकल वगेरा लगाने पड़ेंगे और अभी मेरे पास इतना जोदो लकडीयां लग रही है मतलब अपनी सौरी की सौरी लख जाएंगी भाई देखनो एक लगाने में और एक बंड़र की अंदर ना सात लगडियां हैं तो एक बार मैं सारे के सारे बना लेता हूं फटाफट और सची यार एक बनाने चेकर रेडियेस में आती भी रहा है यह आइए तो एक बार चेक कर लेते हैं बाद में पता चलता तो मारे साथ थोड़ा बहुत दोख़ा हो तो हमको है ना यहां पर एक यह वड़ा तोड़ना पड़ेगा क्योंकि यह अपने कोई काम का नहीं है यह भी कोई काम का नहीं है यह भी कोई काम का नहीं है वैसे काम का तो यह भी नहीं है भाई आदा ही काम का था अभी जितने भी बचे हैं यह सारे के सारे काम के हैं इनको बना लेता फटाफट फाइनली हमारे सारे के सारे खेट बनके त्यार हो गई हैं अब यह बसका सर्थ है तो इनके अард शीड लगाने के लिए मेरे को पहले गाटी के पास जाना है और काफी सारी चीजे लेकर आणी है तो नीसा ड़ता हूर करें बैस पर जो मैंने या पर इर्ण मारी थी ना वो मैं जल्दी से बेश देता हूं उसके बाद गाड़ी उठा के चलेंगे और मैं सोच रहा हूं कि आज है ना हम कोई और मदू मक्या नहीं पकड़ेंगे क्योंकि मेरे को लग रहा है कि भाई वीडियो काफी लंबी हो जाएगी यह सारी चीजे करने में तो आज हमें एक बार मदू मक्या पकड़ने को रहने ही देती है वैसे जो हमारी मदू मक्या है ना इस साइड आपको इस लोकेशन पर मिल जाएंगी ठीक है तो अगर आप खेल चीजे गाड़ी में लादगे जल्दी से एना जनल स्टोर पर चलते हैं क्योंकि वहां से भी मेरे को स्प्रिंकल और शीड वगेरा लेने हैं समान अपना सारा का सारा गाड़ी में लोड हो चुका है तो अभी एना जनल स्टोर पर चलते हैं एक बार चलो यहां से हम जल्दी से स्प्रिंखल और क्या लेना था भाई शीड वगेरा ले लेते हैं फटाफट और एक सची बैरल भी लेना भाई बैरल मेरे को याद आ गया जिसके अंदर मैं हनी को इकठा करना वाड़ा हूं करने वाड़ा हूं तो यहां से एक बैरल को मैंने बाई कर लिया है मतलब एक पर पाइनेपल का काफी मेंगा सीड है वैसे अभी मैं कैपेबल हूँ भाई कोई भी सीड वगेरा खरीच सकता हूं लेकिन मेरे को नहीं चाहिए और टमाटर भी ले ले लेते हैं तो मैंने यहां से टमाठर और गैबेज यानि गुपी का गुपी होगी ना भाई आप लेता हूं मतलब 10 एक बार में 10 पर चेज कर सकते हैं स्प्रिंकल तो यहां से मैंने 10 एक बार पर चेज कर दिये हैं और जल्दी से समान लाद के भाई खेत में चलती हैं क्योंकि अभी आपना टमैटो वारा सीड इसको भी फटा फट रख लेते हैं इसको भी मैं सायद इसको मैं साय पर रख पाओं इसको इसको भी रख दिया है अपने गैबेज वाले शीट को यहां कर देते हैं अभी और क्या रहे गया यहीं है और मेरलर को घर जाने से पहले नींच हम आपने कर लेता हूं चलू अपना सारा समान लोड हो गया है आप बस तरन पैट्रोल पंपे नहीं कि यह धायling और देख़ा से एटो फोटेन और इसको स्थार्ट कर देते हैं चलो हमारी जरिकन बढ़नी शुरू हो चुकी है उसके बाद मैं गाड़ी को भी थोड़ा से यहां पर लगा देता हूँ एक बाद में बढ़नी शुरू हो चुकी है अभी यह वड़ी निकालके अपणी गाड़ी के अंदर भी लगा देते हैं और इसको स्थार्ट करना है पर अपनी गाड़ी के अंदर भी तेल दलना शुरू हो चुक क्योंकि बहुत ही ज्यादा रात हो चुकी है मेरे दादा जी ने यह बोल रखा है कि आपको रात में कहीं पे भी नहीं जाना है तो यार मैं गल्ट आगया जल्दी से रेंच में चलते हैं ठीक है यहाँ पर गाड़ी को रोक के और जल्दी सारे के सारे स्प्रिंकल लगा के जल्दी से भाई इनके अंदर रहना सीड़ लगा देते हैं और जो मैं दूद और अनी निकालने वाड़ा हूं वो भाई मैं सुबह निकालूगा क्यों कि रात हो गई है बीचारे जानवरों को क्यों परिशान करना भाई ठीक है तो यहां पर स्प्रिंकल लगा देती हैं और इनके अंदर भाई सारे के सारे मैं सीड़ भी लगा दूआ जितने भी मैं लगा पाऊंगा ओके यहां पर एक और स्प्रिंखल orsch officially अपने पास 3 6 और 2 8 यहीं तो दो स्प्रिंकल अपने यहां पे गिर गए थे भाई कहां पे गए ओके सारे के सारे स्प्रिंकल लग चुके हैं अब भी बारी आईए भाई सीड की सीड सबसे पहले मैं यह वाड़ा लगाने वाड़ा हूं पता नि कौन सा उठा लिया मैंने आत्मे तो ही टू प्लांट कर देते हैं इसके अंदर भी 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 चलो इसके अंदर च्छै मैंने च्छै सीडेने टमेटों के लगा दिये हैं एक पर इस वाड़े पैकेट को मैं यहीं पर रख देता हूं और जल्दी से भाई गोबी वाड़े पैकेट को उठा के यहां पे गोबी भी मस्त उगा देती हैं छै मैं गोबी के पेट यहां पे लगा देता हूं और यहां पे चियार लगा दूँआ भाई तरबूज के पेट तो जल्दी से मैं तरबुज वड़े शेट भी उठाके यहां पे पुट कर देता हूं उसके बाद मस्त सो जाता हूं और सुबह उठके भाई मस्त मस्त दूद निकालेंगे और मस्त दूद पीके मस्त ताकत आ जाएगे अपने सरीर में और मस्त काम करेंगे हम तो यहां से यह वड़े शेट भी मा लगा देता हूं और जल्दी से चलके यार सो जाते हैं फटा फट गेट बंद करके पता चले बालू आ गया और खा गया बहुत बड़ी प्रोब्लम हो सकती है प्रोब्लम क्य आप कोई फर्टिलाइज वगेरा डालना था एक बार मैं बक्रिया देख लिता हूं तो बक्रियां आपनी खड़ी ओ चुकिये जल्दी से इनके अंदर फर्टिलाइज यह वड़ा फर्टिलाइजर दाल देते हैं जो कि मैंने खुद बणाया है तो यहां पर शारा का सारा इसके अंदर टाल दिया मैं एक के अंदर ही ड़ाया क्योंकि इसके तीरा बहुत ही कम फर्टिलाइजर बन ता तो यह गहां पाल एक मैं और यहां होगा, फिर अगेंडा पता कर्म अधिक जीिस को हैं तो इनके अंदर मैं डाल लेता हूं फटाफट सायद अपना अभी भी ये वाड़ा रह गया नहीं डाल दिया ये वाड़ा रह गया और ये इसके अंदर नहीं डाला सायद या फिर मैंने इसके अंदर नहीं डाला इसके अंदर भी नहीं डाला इसके इसके सायद अपना भाई शोडरी वाड़ा पॉट है इसके अंदर मैं नहीं डाल पाया तो अभी चीजी है और अभी स्प्रिंट्ल को ऊन करना है लोसे थीका स्पूरिंखल साइद अपने आप उनड़ करने की जुरूत नहीं अभी अमें नेक्स्ट पार्ट में काफी सारे फड़ फ्रूट मिल जाएंगे तो जल्दी से ना सबसे पहले तुम हनी निकाल लेता हूं भाई ताकि अपनी बक्रियों की थोड़ी बहुत नेंद खुल जाए क्योंकि अभी सुबह सुबह हुई है ना तो अभी बेचारी उठी हैं तो इस इनको एक मिट्र यार थोड़ा और वेट कर लेते हैं क्या पता थोड़ा बहुत सैद और निकड़ाए नहीं अभी नहीं निकड़ेगा तो इसको ओफ करके यहां से ना यह वाड़ी मद्व मक्यों को हम निकाल लेते हैं लेकिन उससे पहले मेरे को 20 मोकर कहां पे गया अपन यह यह बीस चलो यह चोड़ो मैं इनको ना बाद में निकाल लूँगा तो अपने बैरल के अंदर ना दो पॉइंट साथ परसेंट सैद आ चुका है और इसके अंदर टोटल साथ पॉइंट पांच परसेंट आता है तो साइद मैं तीन बार सैद निकाल लूँगा ठीक है जल्दी से जल्दी से अब हमें ना एक मिट एक मिट एक मिट पकर्यों का दूद निकालेंगे लेकिन उससे पहले ना मैं यह वड़ा तरबूझ को आर्वेश्ट कर लेता हूं और यहां पे रख लेते हैं अब हम आराम से बकर्यों Desire Как अब्वालिग निकालने वाये तो साय सायद बक्राई है अपना अरे रुक जा भाई इसके निचे तो बाल्टी का उप्सन ही नहीं आ रहा तो यह बक्राई है इसके निचे कहां बाल्टी लगाऊंगा मैं और यह वाड़ी रोशनी किस्की होगी सायद अपना सूरज ना बादलों के पीछे चुप चुका है और मेर इसके निचे बैठके मैं दूद भाई निकाल लेता हूं ओके बंदा अपना बैठ चुका है और यहां पर हम दूद निकालना मैंने शुरू कर दिया है अगर मैं गल्त तरीके से दूद निकालूँगा ना तो देखना बक्री बोल लेगी अभी सुनना यह देखो बाई गल एक बार यह वड़ा जो दूद है ना इसके अंदर मैं डाल देता हूं जो कि अपना बड़ा ट्राम है ना इसके अंदर डाल देती है और दूबारा से निकाल के देखते हैं क्या पता में और भी दूद मिल जाए तो इसके नीचे बाल्टी लगानी है और दूबारा से मैं भए और मिल्क नहीं है तो बिचारी के साथ क्यों ना ना स्टाफी करनेशी कैना कर में सायधर में इन्हों नेए जो बच्चा दी थै। ना वो भी बड़ा हो चुका है और यह उन्हों ने बथरा ही दिया रहा Ale कोई काम का नहीं है इसको मैं मार के मिट वगेरा बना लूँआ इसका ओके तो यह वारी बाल्ती रखेंगे और वीडियो का चोड़ दिया क्योंकि मदो मक्यों को भी तो भाई जीवीत रहने के लिए थोड़ा बहुत सहद चाहिएगा ठीक है और अमारी फसल भाई बड़ी भी होने लग चुकी है ठीक है तो आज की गेम प्ले वीडियो में बस इतना ही पसंद आये तो लाइक शेयर सब्सक्राइब को बड़ाई